आज हम मूगरी बेंगन के सब्ची आने जा रही हूं यह अड़ाइसो ग्राम थी उसमें से इतना पेस्टेग निकला है बेंगन को इस तरह से काट के हम पानी में डाल देते हैं हुकर में बना रही हूं एक चम्मच में मूफली का तेल ले रही हूं थोड़ी सी राई एक मिच्ची है आधा इंच अद्रक का टुकड़ा है अजवाइन डाल रही हूं वन पिंच हींग आधा कब पानी इसमें डाल पे और इसे इसमें डाल देते हूं कानी इसके लिए डालते हूं कि यह हरी सब्जी है तो अंदर जाके कानी रहूं देते हूं हम इसमें बैंगन भी डाल देते हूं नमक स्वाधनों साथ हलवी वन पूर्ट पीसपूर आधा चम्मच भर के धन्या पाउडर आधा चम्मच लाल मिर्च रापस हम अच्छी तरह से मिर्च करने के दो टमातर ले रही हूं इसे साफ करके काटी आई पानी डालने के पहले एक बार इसे अच्छी तरह से मसालों के साथ निक्स कर लिजिए कुछ इस तरह से मसाले लगने चाहिए पूरा मसाला लपेता गया है केवन आधा कप पानी और हम लीव लगा देते हैं दो सीटी होने तक बस देखिए यह सबची एकदम बन कई है और तरी वाली है एक चुट्टी की होने मसाला डालते हैं जिससे इसका स्वार अच्छा आता सर्विंग बोल में ट्रांस्पर कर लिए इसे हम धन्या से गार्णिश करते हैं यह मेरी मूगरी बेंगन के सबजी बनके तयार झाल